Hello champions, I hope आप लोग हमेशा की तरह स्वस्थ और मस्त हैं। दोस्तों, मैं पीके मिश्रा आपका LETS SCORE100 में वेलकम करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हो, पिछली वीडियो में हम लोगों ने print culture and the modern world का two marker most important questions हम लोगों ने डिस्कस किया था और आज की इस वीडियो में हम लोग print culture and the modern world का one marker most important MCQs discuss करने वाले हैं। एंड दोस्तों, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होगी, इसलिए आप इस वीडियो को खूब ध्यान से सुनिए और देखिए। ट्रस्ट मी, आपको बहुत फायदा होगा, keeping board exam in mind, right. और हाँ, एक और सरप्राइजिंग एलिमेंट आप लोगों के लिए वीडियो के अंत में मिलेगा जो आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगेगा। तो चलिए इसी के साथ शुरू करते हैं। तो हमारा चैप्टर है print culture and the modern world, जो कि chpter 5 है, और हम लोग आज MCQs करने वाले हैं। तो पहला MCQ हमारा है, who brought the printing press first, first to India in the mid sixteenth century. दोस्तों, एक चीज आप लोगों से मैं बोलना चाह रहा था कि क्वेश्चन को बहुत ही ध्यान से पढ़ना है, राइट। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है कि who brought the printing press first, first to India. India में फर्स्ट जो प्रिंटिंग प्रेस आया कौन लेके आया था? So before we actually answer this question, एक बार प्रिंट की जर्नी को हम लोग थोड़ा सा समझ लेते हैं, आप लोगों को बहुत मजा आएगा, राइट। उसको समझने के लिए हमें दूसरी स्लाइड पे चलना पड़ेगा और हमारी स्लाइड रही ये। आइए देखते हैं। देखिए दोस्तों, दोस्तों आप लोग जानते हो कि जो वुड ब्लॉक की प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी सबसे पहले कहां पे डेवलप हुई थी? चाइना में। ये रहा हमारा चाइना। वुड ब्लॉक की प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी चाइना में कब से यूज हो रही थी? एडी, एडी 594 से wood block printing technology China में यूज हो रही थी, राइट। उसके बाद जब ये चाइना से जापान पहुंची, चाइना से जापान पहुंची और चाइना से जापान कब पहुंची थी ये? 768 से 770 के बीच में, राइट। चाइना से जापान पहुंची। उसके बाद आप लोग जानते हैं हमारे मार्को पोलो भाई साहब वुड ब्लॉक प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी 1295, 1295 में लेकर के कहां पहुंचे ये? इटली पहुंच गए। उसके बाद ये इटली से पूरे यूरोप, पूरे यूरोप में फैल गई वुड ब्लॉक प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी। और पूरे यूरोप में फैली तो यूरोप में हमारा जर्मनी भी है। जर्मनी में गुटेनबर्ग भाई साहब ने फोर्टीन हंड्रेड, one thousand four hundred thirties यानी फोर्टीन थर्टीज में first known printing press develop किया, राइट।
उसके बाद आप लोग जानते ही हैं कि प्रिंटिंग प्रेस पूरी दुनिया में धीरे धीरे फैल गया और उसी सीरीज में, उसी ऑर्डर में ये रहा पोर्चुगल, राइट। क्योंकि हमारा क्वेश्चन क्या है कि इंडिया में सबसे पहले प्रिंटिंग प्रेस कौन लेके आया, तो पोर्चुगल, ये देखो स्पेन के पास है, यूरोपियन कंट्री है पोर्चुगल, यानी पोर्चुगीज मिशनरी यहां पे प्रिंटिंग प्रेस को लेकर के गोवा में सबसे पहले इंडिया में कहां आया था प्रिंटिंग प्रेस? पोर्चुगल से पोर्चुगीज मिशनरी इंडिया के गोवा में लेके सबसे पहले प्रिंटिंग प्रेस आए मिड सिक्सटीन सेंचुरी में। दोस्तों आई होप आपको चीजें समझ में आ रही हैं, आपको मजा आ रहा है। अगर आपको मजा आ रहा है प्लीज सब्सक्राइब LETS SCORE100। हाँ हाँ आपको ही कह रहा हूं, प्लीज सब्सक्राइब इट एंड हाँ don't forget to give a like, right. चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हम लोग पहले क्वेश्चन पे थे। पहला क्वेश्चन है हमारा, who brought the printing press first to India. तो इस पे एक क्वेश्चन और भी आ सकता है कि जब प्रिंटिंग प्रेस इंडिया में सबसे पहले आया तो किस जगह आया था? तो आप लोग याद रखिए गोवा में आया था। और कौन लेके आया था? पोर्चुगीज मिशनरीज, राइट। पहला क्वेश्चन हमारा हो गया। दूसरा क्वेश्चन हमारा क्या है देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन है the printing press is the most powerful engine of progress and public opinion is the force that will sweep. यार देखिए एक बड़ा इंपॉर्टेंट टर्म आ गया, डेस्पोटिज्म, राइट। डेस्पोटिज्म क्या होता है इसे डिस्कस कर लेते हैं। Despotism a system of governance होता है जिसमें जो रूलर होता है, जो मोनार्क होता है, उसके पास एब्सोल्यूट पावर होते हैं, यानी वो कुछ भी करे उसकी पावर को कोई भी कंट्रोल करने वाला नहीं होता, उसे बोलते हैं डेस्पोटिज्म। जो यूरोप था, यूरोप में उस समय मिडिवल यूरोप में जो ढेर सारे मोनार्क्स होते थे वो डेस्पोटिज, डेस्पोटिज्म को ही प्रैक्टिस करते थे, यानी वही सुप्रीम कोर्ट हैं, वही अपने आप में लेजिस्लेचर हैं और वही अपने आप में पार्लियामेंट है, right. There was no control, they enjoyed absolute power. जो मन मर्जी आ रहा है वही किए जा रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन देखते हैं क्या कर रहा है। सो बेसिकली एक स्टेटमेंट दिया गया है और इसमें लिखा गया है who gave the above statement, ये अबव स्टेटमेंट किसने दिया? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है हमारा D, Louis Sebastien Mercier. Basically ये जो है फ्रेंच, फ्रांस के एक नॉवलिस्ट थे और बेसिकली एटीन्थ सेंचुरी की फ्रेंच में लोगों ने, मिडिवल यूरोप में लोगों ने ये मान लिया था कि अगर सोसाइटी को लिबरेट करना है डिस्पोटिज्म से और सोसाइटी में प्रोग्रेस लानी है, एनलाइटमेंट लाना है, तो books are the only medium. लोग यूरोप में यहां तक बोलते थे कि अगर दुनिया में चेंज लाना है, दुनिया में प्रोग्रेस लानी है, तो books are the only medium.
राइट। तो मतलब बुक्स को लेकर के इतनी जागरूकता फैल गई थी, बुक्स अपना कमाल दिखा रही थी, राइट। तो ये उसी क्रम में ये, अ, सेंटेंस लुइस सेबेस्टियन मर्सियर ने बोला था। ये नॉवलिस्ट थे फ्रेंच के, आपकी एनसीईआरटी की बुक में दिया हुआ है। तो हर वर्ड जो मैं बोल रहा हूं आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए प्लीज ध्यान से सुनिए और देखिए। Now will take up the next question, and हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है ये, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ये क्वेश्चन नंबर 3 क्या है? The Hindu Orthodoxy commissioned the Samachar Chandrika to oppose the opinion of, ये, ये सारे हैं, बी आर अंबेडकर हैं, लक्ष्मीनाथ बेजबरुआ हैं, राम मोहन रॉय, ई वी रामास्वामी नायकर। इसको समझाता हूं। देखिए समाचार चंद्रिका आप लोग जानते हैं, और आप लोगों ने संवाद कौमुदी का भी नाम सुना था, सुना होगा जरूर। संवाद कौमुदी को पब्लिश कौन करते थे? राजा राम मोहन रॉय। राम मोहन रॉय आपकी बुक में दिया हुआ है। एक्चुअली जो राम, राम मोहन रॉय थे वो कस्टम ऑफ सती के बहुत ज्यादा खिलाफ थे। तो जो हिंदू ऑर्थोडॉक्सी थी, कस्टम ऑफ सती आप लोग जानते हैं, इसलिए, इसलिए उसको डिस्कस करने की जरूरत नहीं है। जो राम मोहन रॉय थे वो कस्टम ऑफ सती के खिलाफ थे, राइट। तो वो अपने इस, आ, संवाद कौमुदी, जो कि एक वीकली न्यूज़पेपर था, उसमें लिखते थे लोगों को अवेयरनेस फैल, अ, लोगों में अवेयरनेस फैलाने के लिए, भाई जो कस्टम ऑफ सती है वो बहुत ही इनह्यूमन है, किसी को जिंदा आप कैसे जला सकते हो, राइट। तो जो हिंदू ऑर्थोडॉक्सी थी उसको लगता था कि हमारी कस्टम में, हमारी परंपराओं में राजा राम मोहन राय छेड़छाड़ कर रहे हैं। तो राजा राम मोहन रॉय की, राम मोहन रॉय आपकी बुक में लिखा हुआ है, लेकिन आप उनको राजा राम मोहन रॉय भी बोल सकते हो। उनकी आइडियाज, आइडियाज को अपोज करने के लिए ये बुक, अ, ये भी बेसिकली वीकली न्यूज़पेपर था, इसको पब्लिश किया गया समाचार चंद्रिका। तो इसका राइट आंसर है राम मोहन रॉय, राइट। राम मोहन रॉय संवाद कौमुदी पब्लिश किया था और उनकी ये, अ, उनकी आइडियाज को अपोज करने के लिए ये वाली बुक, ये बुक नहीं है समाचार चंद्रिका, ये है बंगाली वीकली न्यूज़पेपर, राइट। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर 4 है, arrange the following, following in chronological order and choose the correct, correct options. तो इस तरह के क्वेश्चंस आप लोगों को, आप CBSE BOARD में अगर आप प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर उठा के देखोगे तो आपको मिलेगा। इस तरह के क्वेश्चन को बहुत ध्यान से सॉल्व करना होता है। आइए देखते हैं क्या कह रहा है ये। सो पहला है हमारा, ये बोल रहा है wood block printing technology reached Italy. आपको पता है ये, आ, मार्को पोलो भाई साहब हैं, देखिए इनके हाथ में ये मैप भी है, राइट। तो wood block printing technology Italy का पहुंची, हम लोग जानते हैं 1295 में पहुंची। दूसरा है books in China were printed by the rubbing paper against the inked surface of wood block, हम लोग जानते हैं एडी 594 में, राइट। तीसरा है the oldest Japanese book the Buddhist Diamond Sutra. ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि which is the oldest Japanese book. आप लोग याद रखिए, Buddhist the diamond Buddhist Diamond Sutra, the Buddhist Diamond Sutra was printed. तो इस बुक को 868 में लिखा गया था, राइट। एक चीज आप लोगों से और शेयर कर दूं, आप लोग जैसा कि जानते हैं अभी हम लोगों ने पिछले स्लाइड में डिस्कस किया कि जो वुड ब्लॉक प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी थी वो चाइना से जापान पहुंची 768 से 770 के बीच में, राइट। और फर्स्ट बुक लिखने में देखिए आप लोग, फर्स्ट बुक लिखने में जापान में 100 इयर्स लग, लग गए, राइट। चलिए अगला हम लोग देखते हैं, Johannes Gutenberg developed the first known printing press. अभी हम लोगों ने पढ़ा इसे 1430s में, राइट, 1430s में। तो ये डेट्स लिख दिए गए हैं, अब इन डेट्स के हिसाब से हम लोग देख सकते हैं कि कौन सा सही है। सब, तो सबसे अर्लीस्ट डेट कौन सी है, एडी 594, एडी 594 है ये अपना दूसरा, राइट। किस क्वेश्चन में पहला दूसरा है, ए में भी दूसरा है और डी, ए में भी दूसरा है और बी में भी दूसरा है, तो सी और डी नहीं हो सकते। ये देखिए इस तरीके से हम एलिमिनेट करते हैं, सी और डी आंसर नहीं हो सकते। अब दो में आंसर की पॉसिबिलिटी है, ए और बी। तो चलिए दूसरा देखते हैं, दूसरा क्या है। पहला wood block printing technology reached Italy. चलिए ठीक, सबसे पहले तो हो गया हमारा 594। दूसरा oldest Japanese book Diamond Sutra, ये हो गया अपना 868। यानी सबसे पहले क्या हुआ, सबसे पहले ये वाला हुआ, सेकंड नंबर पे तीसरा वाला आएगा, हाँ तीसरा, तो ये बी वाला सही लग रहा है क्योंकि तीसरे नंबर पे हमारा क्या है, तीसरे नंबर पे है वुड ब्लॉक, ये 1295, 1295। तो तीसरे नंबर पे one two, one two nine five है, यानी पहला। तो देखिए इस तरीके से बहुत सावधानी से आपको देखना है, कंफ्यूज नहीं होना है। तो देखो ये क्लियर हो गया। देखो पहले में कंफ्यूजन हो रही थी कि ए होगा या बी, लेकिन जैसे हम आगे बढ़े कंफ्यूजन क्लियर हो गए। इसलिए क्वेश्चन को खूब ध्यान से पढ़ना है और उसके बाद जो आंसर्स बड़े कंफ्यूजिंग मिलेंगे आपको, जैसे यहाँ पे कंफ्यूजन लग रही थी ए या बी में, लेकिन हमने आगे बढ़ा तो वो क्लियर हो गई, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं फिर। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है, पांचवा क्वेश्चन है, find the incorrectly matched pair. तो इस तरह से भी अगर आप पिछले कुछ सालों का क्वेश्चन पेपर उठा के देखें तो आपको दिखेगा पिछले कुछ सालों से सीबीएसई इस तरह के भी क्वेश्चन पेपर देख दे रही है। आइए देखते हैं। तो इस तरह के क्वेश्चन में बहुत ही सावधानी बरतनी है। ये क्या है, बुक है गुलामगिरी। गुलामगिरी किसने लिखी थी, ज्योतिबा फुले। दोस्तों एक चीज आप लोगों से शेयर करना चाह रहा था कि अगर आप लोग पिछले साल का क्वेश्चन पेपर उठा के देखेंगे तो एक चीज आपको और दिखेगी। ये केवल ये नहीं पूछते हैं कि कौन सी बुक किसने लिखी है, वो भी आजकल ये भी पूछने लग गए हैं कि जो जैसे कि फॉर एग्जांपल गुलामगिरी बुक को किसने लिखा, ज्योतिबा फुले ने लिखा। तो गुलामगिरी बुक में किस बात की चर्चा की गई है, राइट। तो आप केवल बुक और ऑथर ही मत याद करिए, आप ये भी देखिए कि उस पर्टिकुलर बुक में लिखा क्या गया है। इस तरह के भी क्वेश्चन आजकल आने लग गए हैं, राइट। तो फॉर एग्जांपल इस पर्टिकुलर बुक में क्या लिखा है, केवल आ सकता है, यहां पे नहीं है लेकिन आ सकता है इसलिए बोल दे रहा हूं। ज्योतिबा फूले ने जो गुलामगिरी बुक लिखी उसमें injustices of the caste system के बारे में चर्चा की गई है। तो वाइल रीडिंग एनसीईआरटी आप लोग बहुत ज्यादा केयरफुल रहिए। चलिए दूसरा क्या है, अमर जीबान। अमर जीबान बुक किसने लिखी थी? ये लिखी है रास सुंदरी देवी ने। ये भी सही ऑप्शन, सही मैच है। सी है हमारा स्त्री धर्म विचार, राम चड्ढा ने लिखी थी। ये स्त्री धर्म विचार पंजाब से पब्लिश हो रहा था और राम चड्ढा ने लिखी थी। इसमें यह सिखाया गया था how to be obedient wives, right. उसके बाद हमारा डी है संवाद कौमुदी, और इसमें दिखा रहा है कि संवाद कौमुदी को किसने लिखा है, गंगाधर भट्टाचार्य, जो कि गलत है, ये रॉन्गली मैच्ड पेयर है, क्योंकि संवाद कौमुदी को जैसा कि हम लोगों ने पिछली स्लाइड में भी डिस्कस किया, संवाद कौमुदी को पब्लिश किया था राम मोहन रॉय ने, राइट। तो हमारा इसमें करेक्ट आंसर क्या है, इसमें हमारा करेक्ट आंसर है डी। क्यों, क्वेश्चन क्या कर रहा है, find the incorrectly matched pair, तो ये तीनों तो करेक्टली मैच्ड पेयर है, तो डी इज द आंसर। चलिए नेक्स्ट हम लोग करते हैं। क्वेश्चन सी कर रहा है कि व्हेन, ध्यान दीजिए आप लोग, when and from where did the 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 first printed edition of Ramcharitmanas of Tulsidas, Tulsidas ji ने रामचरितमानस लिखा था, तो पूछ रहे हैं कि कब पब्लिश हुआ सबसे पहले। सब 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 देखिए, पहले रामचरितमानस को तुलसीदास जी ने हाथ से लिखा था, जिसे आप मैन्युस्क्रिप्ट कहते हैं, आप लोगों को पता ही है, राइट। तो पूछ रहे हैं कि रामचरितमानस सबसे पहले कब प्रिंट हुआ और कहां से। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है, और एक चीज बता दूं, रामचरितमानस तुलसीदास जी ने जब लिखा था उस समय इंडिया में मुगलों का शासन था, यानी बाबर से लेकर के अकबर के बीच में, राइट। सिक्सटीन सेंचुरी में लिखा था बेसिकली। ये इस पे भी क्वेश्चन बन सकता है, आपकी बुक में दिया हुआ है रामचरितमानस कब लिखा गया था, सिक्सटींथ सेंचुरी में, राइट। तो इसे भी आप लोग याद रखिए। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों कैलकाटा। कैलकाटा से पब्लिश हुआ था और किस ईयर में, 1810 में। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग टेकअप करते हैं, एंड हमारा अगला क्वेश्चन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, question number 7, match the column 1 with column 2 and choose the correct option, correct option. तो ऐसे क्वेश्चंस को देख करके घबराना नहीं है, शांति से पहले बहुत ध्यान से पढ़ते हैं। आइए देखिए, पहले इसने क्या बोला, कॉलम 1 में बुक्स का नाम है, कॉलम 2 में ऑथर्स का नाम है, राइट। अब देखिए आया स्त्री धर्म विचार। स्त्री धर्म विचार को किसने लिखा है? स्त्री धर्म विचार को लिखा है राम चड्ढा ने। स्त्री धर्म को राम चड्ढा, स्त्री धर्म विचार को राम चड्ढा ने लिखा है। यह पंजाब से पब्लिश हुई थी और इसमें यह सिखाया गया था how to be obedient wives.
दूसरा क्वेश्चन क्या है, सच्ची कविताएं। आप लोग जानते हैं सच्ची कविताएं किसने लिखा था? सच्ची कविताएं ये जो है it is the collection of poems, और इसको लिखा था सुदर्शन चक्र के नाम से लिखते थे। वो एक कानपुर के मिल में काम करने वाले मिल वर्कर थे, सुदर्शन चक्र के नाम से लिखा था। उनका रियल नेम कुछ और था। अगला देखते हैं, ये एक्चुअली अगर आ, आसाम से कोई स्टूडेंट ये वीडियो देख रहा है तो मेरी हेल्प करें कि क्योंकि ये आसामीज में लिखा गया है जिसका इंग्लिश में मतलब होता है ग्रैंड मास टेल्स, और ग्रैंड मास टेल्स नामक बुक को लिखा था लक्ष्मीकांत बेजबरुआ ने, जो कि असमीज लिटरेचर के अपने टाइम के मोस्ट रिस्पेक्टेड ऑथर थे, ये असमीज लिटरेचर के आज भी हैं, राइट। और अगला है हमारा छोटे और बड़े का सवाल। तो छोटे और बड़े का सवाल लिखा था अनदर कानपुर मिल वर्कर काशी बाबा ने, राइट, जिसमें इस बुक में उन्होंने किस बात की चर्चा करी, link between class and caste exploitation. आज भी आ, अगर आप ध्यान से देखें इंडिया के रूरल एरियाज में तो जो एक्सप्लॉयटेशन है वो आपको समझ में आएगा, इसका it has link with caste, right. चलिए अब तो हमने देख लिया, तो अब हमारे ये चार ऑप्शन है ए बी सी डी। तो पहला स्त्री धर्म विचार किसने लिखा, पहला का तीसरा, तो देखते हैं ए का थ्री, ए का थ्री, ए का थ्री यहां दिख रहा है और यहां भी दिख रहा है। अब ये तो पहले इन दोनों को एलिमिनेट कर दो, यानी ए और डी नहीं होंगे, सी और बी में पॉसिबिलिटी बन रही है। दूसरा आगे बढ़ते हैं, देखते हैं सच्ची कविताएं किसने लिखा, सुदर्शन चक्र के, बी का वन, बी का वन ठीक है, बी का वन या बी का टू, ये बी का टू हो गया, जबकि बी का सच्ची कविताएं, सच्ची कविताएं सुदर्शन चक्र, इसका मतलब ये रॉन्ग है, हमारा ये आंसर सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अगला हमारा क्वेश्चन है ये, तो बेसिकली बहुत ही अटेंटिव रह के पढ़ना है। जब अगर आप लोग अटेंटिव रहेंगे और थोड़ा सा पेशेंस रखेंगे तो डेफिनेटली एमसीक्यू आपके सही हो जाएंगे। और पता है एमसीक्यू जब आप लोग सॉल्व करते हैं तो सारे ऑप्शंस को देखना है, ऐसा नहीं कि पहला देखो और उसी पे टिक करके आगे बढ़ गया, आपका गलत हो जाएगा। जैसा कि आपने अभी हम लोग इस तरह के दो क्वेश्चन देख पाए कि पहला ऑप्शन दोनों का सही था, राइट। चलिए क्वेश्चन नंबर एट क्या बोलता है, which one of the following statement is not true. ध्यान दिए, ट्रू नहीं बोल रहा है, जल्दबाजी में पढ़े तो दिक्कत हो जाएगी। क्या कर रहा है कि is not true about the Batala. दोस्तों आपने एनसीईआरटी में देखा होगा बटाला क्या है, सेंट्रल कोलकाता का, पूरे सेंट्रल कोलकाता को बटाला बोला जाता था, और ये चीप प्रिंटिंग बुक्स के लिए, यानी यहां पे कम पैसे में बुक्स मिल जाती थी। आइए पढ़ते हैं, सारे स्टेटमेंट को ध्यान से पढ़ना होगा। It was an area in central Calcutta devoted to the printing of popular books. ये ये वाला तो सही सेंटेंस। दूसरा, here one could buy cheap editions of religious, religious books भी मिलती थी, राइट। और भी जितने भी कुरान, बाइबल, भगवत गीता है ना, ये सारी।
एंड लिटरेचर, तो सी क्या है, literature that was considered obscene and scandalous was not sold. ये वाला रॉन्ग है, ये वाला रॉन्ग है, बेसिकली सी वाला रॉन्ग है। क्यों? क्योंकि literature that was considered obscene and scandalous was, was sold at Batala. कहने का मतलब दोस्तों आप लोग जानते हैं कि आज भी कुछ ऐसी, आ, बुक्स हैं और या कुछ ऐसी वीडियोस हैं या कुछ ऐसी मूवीज हैं जो हर व्यक्ति नहीं देख सकता, उसके लिए बैंड है। तो उस समय तो मूवीज और वीडियोस का इतना ज़्यादा चलन था नहीं, राइट। वो वीडियोस को तो भूल ही जाइए, मूवीज वगैरह कुछ ऐसी फिल्म्स हैं जो आज भी हर कोई नहीं देख सकता। तो उस समय बुक्स हुआ करती थी जिसे हर कोई नहीं पढ़ सकता था, यानी पेरेंट्स अलाउ नहीं करते थे या मतलब अच्छा नहीं माना जाता था उन बुक्स को पढ़ना, अच्छे लोग उन बुक्स को नहीं पढ़ते थे, जो उन बुक्स को जो पढ़ता था उसे मतलब लोग सही नज़रों से नहीं देखते थे, राइट। तो इस तरह की बुक्स भी बटाला से पब्लिश होती थी। तो राइट है आंसर, राइट ऑप्शन है सी। डी वाला आंसर, डी वाला राइट है, लेकिन हमारा क्वेश्चन क्या कर रहा है, following the statement is not true about Batala. D वाला भी देख ही लेते हैं, है ना। Peddlers took the Batala publication to the homes, enabling women to read them in their leisure time. ये भी ठीक ही है, है ना। तो इसका क्वेश्चन नंबर 8 का राइट आंसर है C, because this is not true. चलिए क्वेश्चन नंबर 9 देखते हैं। Which one of the following aspect was common among the writings of Kailash Bhashini Devi, Tarabai Shinde and Pandita Ramabai. दोस्तों ध्यान दीजिए, जैसे मैंने बोला कि आजकल CBSE BOARD के जो क्वेश्चंस बन रहे हैं MCQ, उसमें केवल वो यही नहीं पूछते कि कौन सी बुक किसने लिखा है, वो ये भी पूछते हैं कि उस पर्टिकुलर बुक में, जैसे कि हम लोग, हम लोगों ने भी देखा ना गुलामगिरी, जिसको ज्योतिबा फुले ने लिखा था, तो किस टॉपिक पे लिखा था, इनजस्टिसेस ऑफ कास्ट सिस्टम। स्त्री धर्म विचार राम चड्ढा ने लिखा था, उस बुक का टॉपिक क्या था, how to be obedient wives, right. तो इसी तरीके से ये देखिए जो कैलाश भाषिनी देवी हैं ये बंगाल से हैं और इन्होंने लिखा था कि, आ, विमेन को लोग घरों में कन्फाइन करके रखते हैं एंड, आ, उनसे बहुत ज़्यादा हार्ड लेबर कराया जाता है और उनको वैल्यू नहीं दी जाती है। अगर आपने NCERT पढ़ी है तो आपको याद आ रहा होगा, ठीक है। उसके बाद जहाँ तक ताराबाई शिंदे एंड पंडिता रमाबाई का सवाल है, उन्होंने जो हिंदूज, हिंदू, हिंदूज की जो विडोज होती थी उनकी मिजरेबल कंडीशन के बारे में टॉपिक लिखा है। तो देखो क्वेश्चन यही कह रहा है कि which one of the following aspect was common, aspect was common among the writings of in, ये जो थ्री राइटर्स थी, ये ताराबाई शिंदे एंड पंडिता रमाबाई, ये तो महाराष्ट्र से थी और कैलाश भाषिनी देवी ये बंगाल से थी। तो कह रहा कि demanded economic equality of the masses, no, wrong है, जैसे मैंने अभी एक्सप्लेनेशन दिया। हाईलाइटेड द एक्सपीरियंस, ये highlighted the experience of women.
सो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर है बी। हालांकि हम लोग सी भी देख लेते हैं, आप लोगों को आइडिया लगेगा कि देखो आपको मिसलीड, मिसलीड नहीं बोलेंगे, मतलब आपको कंफ्यूज करने के लिए जो क्वेश्चन पेपर बनाते हैं, जो बोर्ड बनाता है, जो कमेटी बनाती है, देखो इस तरह के ऑप्शन भी आ सकते हैं। Raised awareness about cultural heritage, D motivated Indians for their national freedom. तो बेसिकली क्वेश्चन नंबर नाइन का सही ऑप्शन है बी, राइट। चलिए now will move to the next question, question number ten. Question number ten क्या कर रहा है? क्वेश्चन नंबर टेन कर रहा है कि match the following, match the following and choose the correct option, right. चलिए पढ़ते हैं। चैप बुक याद आ रहा है आपको? चैप बुक क्या होती है? चलिए पहले चैप बुक का आंसर ढूंढते हैं। चैप बुक क्या होती है? चैप बुक क्या होती है? System of government, Roman Catholic, हाँ या, याद रखिए चैप बुक, चैप बुक क्या होती है? Chap book pocket size books होती है जिसको chap, Chapman, Chapman you know आप लोग जानते हैं, ठीक है। चलिए तो ए का, ए का, ए का क्या होगा? थर्ड। तो ए का थर्ड देखते हैं, ए का थर्ड सी में है, ए का थर्ड और ए का थर्ड डी में है, यानी हम बी को एलिमिनेट कर सकते हैं और ए को एलिमिनेट कर सकते हैं। चलिए वेलम आप लोग जानते हैं, वेलम जो है कि आ, शीप या गोट का स्किन होता था जिसे एज अ पेपर इस्तेमाल किया जाता था, राइट, उसको कुछ केमिकल प्रोसेस होती थी। तो वेलम का हम लोग किससे मैच कर सकते हैं? वेलम का हम लोग मैच कर सकते हैं आ, वी से, राइट। तो बी का, बी का पांचवा, बी का पांचवा, बी का पांचवा, इसमें बी का पांचवा है, इसमें भी बी का पांचवा है। देखिए इस तरह से कंफ्यूजन होती है, कंफ्यूजन होने की जरूरत नहीं, आगे बढ़ते हैं, अभी आगे बढ़ते हैं। शिलिंग सीरीज क्या होती थी? Shilling series, shilling series, shilling series, ये देखिए आ रहा है शिलिंग सीरीज, यानी सी का चौथा, सी का चौथा, सी का चौथा। देखो कंफ्यूजन बढ़ता जा रहा है, चलिए आगे बढ़ते हैं, सी का चौथा। चलिए डी देखते हैं, इनक्विजिशन। आप लोग जानते हैं इनक्विजिशन क्या है? इनक्विजिशन एक तरह की रोमन कैथोलिक कोर्ट है, जो रोमन कैथोलिक चर्च ने जो भी बात बोली है, अगर उसके अगेंस्ट में कोई अपने थॉट्स प्रेजेंट करेगा, जैसे कि मिनोकियो या मिनोचियो ने किया था, क्या किया था? इनक्विजिशन कोर्ट ने मिनो, मिनोचियो को क्या किया था? हैंग कर दिया था, प्रोसिक्यूट कर दिया था, राइट। क्यों? क्योंकि उसने बाइबिल को अपने तरीके से, आ, बाइबिल एंड गॉड के बारे में उसने खुद की एक्सप्लेनेशन देनी शुरू कर दी थी। तो रोमन कैथोलिक चर्च उसमें बड़ा पावरफुल था, वो नाराज हो गया। तो क्या है इनक्विजिशन? क्या है इनक्विजिशन? ये है अपना, ये रहा, ये a Roman Catholic court for identifying and punishing heretics. Heretics मतलब कोई भी ऐसा व्यक्ति जो रोमन कैथोलिक चर्च के बताए गई बातों को न माने और उसके खिलाफ बोले, यानी रोमन कैथोलिक चर्च ने जो बता दिया वही मानना है, अगर आपने नहीं माना तो आप हेरेटिक्स हो गए, राइट। मिनोकियो को इसलिए सजा मिली थी। चलिए अगला है हमारा inquisition, no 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 wait wait wait, D का नहीं होगा दोस्तों, ये होगा डी का हमारा होगा दूसरा।
तो ये देखो डी का पहला दिया है यहाँ पे, यहाँ पे डी का दूसरा, तो बेसिकली ये वाला रॉन्ग है, डी का दूसरा, राइट। तो इनक्विजिशन का ये होगा, राइट। उसके बाद अगर डेस्पोटिज्म, डेस्पोटिज्म को हम लोग तो पहले भी चर्चा कर चुके हैं। डेस्पोटिज्म का होता है कि अ सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट जहां पे जो रूलर होगा, जो मोनार्क होगा, वो एब्सोल्यूट पावर मतलब अनकंट्रोल्ड पावर का इस्तेमाल करेगा, इसमें जनता की तो बैंड बच जाएगी, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। सो क्वेश्चन नंबर 12 है हमारा, इसको क्लीन कर देते हैं। क्वेश्चन नंबर 12 हमारा क्या है? तो सही आंसर क्या हो गया इसका? सही आंसर हो गया अपना इसका डी, सही आंसर हो गया डी। क्वेश्चन नंबर 10 का सही आंसर हो गया हमारा डी, राइट। चलिए क्वेश्चन नंबर 11 क्या है? क्वेश्चन नंबर 11 कहता है who among the following began to edit the Bengal gazette. ध्यान दीजिए, बंगाल गैजेट फ्रॉम 1780s। दोस्तों इसका सही आंसर है जेम्स ऑगस्टस हिकी, राइट। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, और अगला क्वेश्चन है हमारा ये क्वेश्चन 12 है हमारा, which one of the following statement is, फिर वही क्वेश्चन है, is not true about women's education in the nineteen century India. आइए देखते हैं। Liberal husbands and fathers began educating their women folk at home and sent them to school. ठीक है, ये राइट है, लेकिन हमें क्या पता करना है? Not true, हमें वो ऑप्शन देखना है जो रॉन्ग है। तो पहला तो ट्रू है। दूसरा, lives and feelings of women began to be written in vivid and intense ways, ये भी सही है, दूसरा भी सही है। हमें रॉन्ग आइडेंटिफाई करना है, रॉन्ग, रॉन्ग स्टेटमेंट या option C. Women's reading increased enormously, देखिए women's reading increased enormously in elite class homes. अगर आपने एनसीईआरटी ध्यान से पढ़ी है तो आपको पता है एलीट क्लास नहीं है वहां पे, वहां पे क्या है? मिडिल क्लास, राइट। तो this is why option C is wrong and this is the answer. क्यों? क्योंकि हमें क्या पता करना है? Statement which is not true about women's education, तो ऑप्शन सी, क्योंकि middle class women, middle class society या मिडिल क्लास वेमेन में ये वाला सेंटेंस आएगा, women's reading increase enormously, enormously यानी बहुत ज्यादा इन मिडिल क्लास होम्स, इसमें क्या लिखा है? एलिट क्लास, इसलिए रॉन्ग है, राइट। चलिए एंड दोस्तों जैसा कि मैंने प्रॉमिस किया था कि वीडियो के अंत में कुछ अच्छा सा सरप्राइजिंग आपके लिए होगा और आपको पसंद आएगा, तो ये रहा आपका सरप्राइज एंड आई होप आपको पसंद आएगा। देखिए दोस्तों बात क्या है कि देखिए आप लोग बहुत मेहनत कर रहे हैं, आपका प्री बोर्ड भी चल रहा है, तो ये थोड़ा सा अपने आप को हम लोग चैलेंज करते हैं और देखते हैं कि जो हम इतनी मेहनत डाल रहे हैं उसका क्या रिजल्ट निकल रहा है। इतना जो आप लोग पढ़ाई कर रहे हो तो आपकी तैयारी का लेवल क्या है। अगर इन क्वेश्चंस को आप सॉल्व कर लेते हैं, फोर क्वेश्चंस हैं बेसिकली, ये फोर क्वेश्चंस हैं इसमें, अगर इन फोर के फोर क्वेश्चंस को आप सॉल्व कर लेते हैं, इसका मतलब आपकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही है। और अगर नहीं सॉल्व कर पाते हैं तो फिर अच्छे से आप वीडियोस को देखना शुरू कर दीजिए, आप बुक को पढ़ना शुरू कर दीजिए। अब भी टाइम है, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि हिस्ट्री में केवल लगभग तीन चैप्टर आ रहे हैं, है ना। अगर आप लोग सिलेबस के बारे में और जानना चाह रहे हैं, क्योंकि सिलेबस हमारा कम हो गया है, अगर आप लोग जानना चाहते हैं तो उसके कमेंट कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं जरूर उस पर एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा कि 2024 के बोर्ड एग्जाम का सिलेबस क्या है। दोस्तों आज के लिए इतना ही, बहुत जल्दी मिलते हैं एक और most important questions and answers की वीडियोस के साथ। तब तक के लिए keep learning and keep scoring. Thank you so much.